तो आज सीखने वाले हम लोग mean, mode, standard deviation, Karl Pearson coefficient of skewness, coefficient of variation इस डेटा का। तो बहुत ही आसानी से सिखाऊंगा क्योंकि हमारे चैनल पे एक ही वीडियो में सारा कंसेप्ट क्लियरली समझा दिया जाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और ये वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब जरूर करके अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना। तो चलिए इसका सॉल्यूशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले इस डेटा का हम लोग मीन निकालेंगे, उसके बाद मोड निकालेंगे, उसके बाद standard deviation निकालेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मीन के लिए मैं एक टेबल बना लेता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग इस प्रकार का एक टेबल बना लेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं टेस्ट स्कोर है तो टेस्ट स्कोर लिख लिया, नंबर ऑफ स्टूडेंट है तो नंबर ऑफ स्टूडेंट लिख लिया। एक टेबल बना लेंगे मिड वैल्यू का, एक टेबल बना लेंगे एफ इंटू एम का, एफ मल्टीप्लाई एम का, ठीक है। ये मीन का टेबल है, ये आपको हमेशा बनाना होता है। यहाँ पे जो होगा वो लिख लेंगे, नीचे जो होगा वो लिख लेंगे। एम एफ एम का टेबल हमेशा बना लेना है। अब यहाँ पे थर्टी टू फोर्टी है, वही लिख दूंगा यहाँ पे थर्टी टू फोर्टी इस तरह से। यहाँ पे फोर्टी टू फिफ्टी है तो यहाँ पे फोर्टी टू फिफ्टी इस तरह से लिख दूंगा। यहाँ पे फिफ्टी टू सिक्सटी है, sixty to seventy, seventy to eighty, eighty to ninety यहाँ पे मैं फिलअप करने वाला हूँ। तो चलिए फिलअप कर देता हूँ। यहाँ पे thirty to forty, forty to fifty, fifty to sixty, sixty to seventy, seventy to eighty और एटी टू नाइन्टी है। तो ये हमने फिलअप कर दिया। क्या करेंगे, ऊपर देखेंगे यहाँ पे जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है five nine fifteen twenty two fourteen five, उसको इधर फिलअप कर देंगे हम लोग। यहाँ पे five nine fifteen twenty two fourteen five, जो ऊपर था टेबल, ये हमारा टेबल हो चुका है कंप्लीट। अब मिडल वैल्यू का मतलब क्या है, इन दोनों के बीच में क्या पड़ता है थर्टी फाइव, वही लिख दूंगा। या इन दोनों को जोड़ के डिवाइड टू करेंगे, thirty plus forty divide by two करेंगे तो कितना आएगा थर्टी फाइव। इन दोनों को जोड़ देंगे, forty plus fifty ninety divide by two करेंगे तो forty five, fifty plus sixty hundred ten हो गया, hundred ten divide by two करूँगा तो फिफ्टी फाइव हो जाएगा। उसी तरह से सिक्सटी प्लस सेवेंटी को जब जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा हंड्रेड थर्टी हो जाएगा, डिवाइड बाई टू करेंगे तो सिक्सटी फाइव आ जाएगा। इन दोनों को जोड़ के डिवाइड बाई टू करना है, eighty plus seventy hundred fifty हो गया, डिवाइड बाई टू करूँगा तो कितना हो जाएगा सेवेंटी फाइव। इन दोनों को जोड़ूंगा तो नाइनटीन, नाइन्टी प्लस एट्टी कितना हो जाता है हंड्रेड सेवेंटी, डिवाइड बाई टू करूँगा तो एट्टी फाइव, ठीक है। अर्थात इन दोनों को जोड़ के डिवाइडेड टू करो इतना आएगा, इन दोनों को जोड़ के डिवाइड टू करेंगे तो इतना आएगा, इन दोनों को जोड़ के डिवाइड टू करेंगे तो इतना करेंगे, ठीक है। या आप लोग को ये भी कर सकते हैं, इन दोनों के बीच में कितना पड़ेगा थर्टी फाइव, इन दोनों के बीच में फोर्टी फाइव, इस तरह से भी कर सकते हैं, ठीक है। पर रियल रूल क्या है, इन दोनों को जोड़े डिवाइड बाई टू करें तो इतना आएगा, इन दोनों को जोड़े डिवाइड बाई टू करेंगे तो इतना आएगा। I hope आप लोग समझ गए होंगे। एफ मल्टीप्लाई एम का मतलब है इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे एफ इंटू एम को फाइव इंटू थर्टी फाइव करेंगे तो हमारा आ जाएगा हंड्रेड सेवेंटी फाइव।
फिर नाइन इंटू फोर्टी फाइव जब करेंगे हमारा आ जाएगा फोर जीरो फाइव। मल्टीप्लाई कर दे, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना आ जाएगा। फिर इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टीन इंटू फिफ्टी फाइव करेंगे तो हमारा आ जाएगा एट ट्वेंटी फाइव। फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे twenty two into sixty five करेंगे तो हम लोग का आ जाएगा वन फोर थ्री जीरो। फिर फोर्टीन इंटू सेवेंटी फाइव को करेंगे, इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोग का आ जाएगा वन जीरो फाइव जीरो। आप लोग करके देख लेना। इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे फाइव इंटू एटी फाइव को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा हम लोग का फोर ट्वेंटी फाइव। ठीक है, इतना आप लोग करके निकाल लेना। अब हम लोग क्या निकालेंगे, समेशन एफ एम। ठीक है, यहाँ पे एफ एम है इसलिए मैंने समेशन एफ एम लिखा। समेशन एफ एम का मतलब है इन सभी नंबरों को जोड़ देना है, hundred seventy five plus four zero five plus eight twenty five plus one four three zero plus one zero five zero plus four two five. इन सभी नंबरों को जब ऐड करेंगे तो हम लोग का आ जाएगा फोर थ्री वन जीरो। ठीक है, उसी तरह से एन की वैल्यू निकाल लेनी है। एन का मतलब होता है इन सभी नंबरों को ऐड कर लेना है, five plus nine plus fifteen plus twenty two plus fourteen plus five करेंगे तो हम लोग का आ जाएगा सेवेंटी। ठीक है, इतना करने के बाद अब हम लोग मीन का फॉर्मूला लगाएंगे। सो मीन का जो फॉर्मूला होता है, मीन को एक्स बार से डिनोट करते हैं। इसका फॉर्मूला जो होता है summation F M divide by N होता है। एफ एम कितना है फोर थ्री वन जीरो, एन की वैल्यू सेवेंटी। जब इन दोनों को जब डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो हम लोग आ जाएगा sixty one point five seven. ठीक है, ये हमारा मीन का आंसर हो गया। ठीक है, तो ऊपर देख लेते हैं क्या क्या बोला गया था क्वेश्चन में। कैलकुलेट मीन, तो मीन निकल चुका है, अब निकालेंगे मोड। ठीक है, सो मोड के लिए अब यहाँ पे देखें, अब हम लोग निकालने वाले हैं मोड। ठीक है, सो यहाँ पे क्या लिखता हूँ मैं, फोर मोड। ठीक है, मोड निकालने के लिए सो याद रखना है, मोड का जो फॉर्मूला होता है एम ओ डी, मोड को एम ओ भी बोला जाता है, जेड भी बोला जाता है। ठीक है, आप एम ओ से भी डिनोट कर सकते हैं, जेड से भी डिनोट कर सकते हैं। इसका फॉर्मूला होता है L plus F one minus F zero divide by two F one minus F two minus F zero into I होता है। आई के प्लेस पे किसी किसी बुक में सी होता है, किसी किसी में एच होता है, किसी किसी बुक में F one minus F zero divide by two F one minus F zero minus F two होता है। एफ टू को इधर लिखे या इधर लिखे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो ये फार्मूला आप लोग याद कर लेना। ठीक है, अब यहाँ समझना होगा आपको यल की वैल्यू क्या है। ठीक है, एफ वन की वैल्यू क्या है, एफ वन क्या है, एफ जीरो क्या है, ये सब आपको समझनी होगी। तो चलिए पहले इसका वैल्यू हम लोग समझ लेते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस फ्रीक्वेंसी वाले टेबल में, ठीक है, इसमें हम लोग हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी सर्च करेंगे। सबसे हाईएस्ट नंबर कौन सा है, ट्वेंटी टू है। ठीक है, अब ये ट्वेंटी टू किस में लाई कर रहा है, इस टेबल में लाई कर रहा है ना, इसमें लाई कर रहा है।
ठीक है, सबसे हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी पहले हम लोग सर्च करेंगे, उसके बाद देख लेंगे किस टेबल में पड़ेगा। तो ये सिक्सटी प्लस सिक्सटी सेवेंटी पड़ा, ये हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी इन दोनों में पड़ा, तो इन दोनों में लोवेस्ट नंबर कौन सा है, सिक्सटी है, तो एल हमारा सिक्सटी हो गया। अब देखिए इसमें सबसे हाईएस्ट नंबर जो होगा वो हमारा जब हमेशा एफ वन होगा, ठीक है, उससे ऊपर हमेशा एफ जीरो होगा, इससे नीचे हमेशा एफ टू होगा, ठीक है। सपोज हमारा हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी ये होता, सपोज ये ट्वेंटी टू के प्लेस पे ये ट्वेंटी नाइन होता, ये नाइन के प्लेस पे ट्वेंटी नाइन होता, तो ये हमारा एफ वन हो जाता, इसके ऊपर एफ जीरो होता, इसके नीचे एफ टू होता, ये फिफ्टीन जो है एफ टू हो जाता, ये एफ वन होता, ये एफ जीरो होता, ठीक है। हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी इसमें लाई करता तो ये हमारा एल हो जाता, ठीक है। तो यहाँ पे वही बात लिखनी है हमको। यहाँ पे देखिए सॉल्व कर रहा हूँ मैं, इज इक्वल टू एल हमारा कितना हुआ, सिक्सटी हुआ, सिक्सटी प्लस, ठीक है, एफ वन की वैल्यू कौन से हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी होता है एफ वन कितना है हमारा twenty two minus F zero, highest frequency के ऊपर की वैल्यू जो होता है वो एफ जीरो होता है, तो ये हमारा फिफ्टीन है, fifteen divide by two multiply F one, F one बोले तो कितना है हमारा twenty two, twenty two minus F two हमारा कितना है हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी के ठीक नीचे फोर्टीन है, फोर्टीन हमारा एफ टू है, ठीक है, ये फोर्टीन है, ये समझना है, minus F zero, F zero बोले तो फिर हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी के ठीक ऊपर फिफ्टीन, ये हो गया, मल्टीप्लाई, ये आई का मतलब क्या है, इन दोनों का डिफरेंस कितना है, ये जो एल ले रहे हैं इन दोनों का डिफरेंस कितना है, सेवेंटी माइनस सिक्सटी करेंगे तो कितना आएगा दस, तो वही हमारा ये टेन हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेना है, अब इसको सॉल्व कर लेना है, तो सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, चलिए सिक्सटी प्लस, अब बाई ट्वेंटी टू माइनस फिफ्टीन करें तो हमारा आ जाएगा seven divide by two into twenty two forty four हो गया, माइनस फोर्टीन माइनस फिफ्टीन कितना हो जाएगा ट्वेंटी नाइन, मल्टीप्लाई ये दस का दस हो गया, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर ले, सिक्सटी प्लस इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी हो जाएगा, forty four minus twenty nine करूँगा तो कितना आ जाएगा फिफ्टी, ठीक है। सिक्सटी प्लस इन दोनों को जब डिवाइड करूँगा तो आ जाएगा four point six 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 seven आ जाएगा। तो जो हमारा आंसर आया sixty sixty plus four point six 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 seven को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा sixty four point six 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 seven आ जाएगा, ठीक है, इतना आ जाएगा हम लोगों का। इसको हम लोग राउंड अप कर देते हैं, sixty four point six seven लिख देते हैं, राउंड अप कर देंगे, ये आंसर लिखे या ये आंसर लिखे कोई बात नहीं है। तो यहाँ पे आपको कुछ बातें बता देता हूँ कि कंफ्यूज नहीं हो।
कभी कभी हमारा हमारा हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी ये आ जाएगा। सपोज यहाँ सबसे हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी थर्टी फाइव होता, ये इसमें थर्टी फाइव होता, ये फर्स्ट वाला जो कॉलम है ये थर्टी फाइव होता, तो इसके ऊपर तो कुछ नंबर है नहीं, थर्टी फाइव तो एफ वन हो गया, इसके नीचे एफ टू हो गया नाइन, इसके ऊपर तो कॉलम है नहीं, तो उस वक्त हम लोग एफ जीरो मान लेंगे जीरो, ठीक है। कभी कभी हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी ये आ जाता है, सपोज थर्टी फाइव ये आ गया, फाइव के प्लेस पे थर्टी फाइव होता तो ये हमारा एफ वन हो जाता, इसके ऊपर का एफ जीरो, एफ टू तो है नहीं टेबल, तो एफ टू हम लोग एज्यूम करेंगे उस वक्त कितना करेंगे जीरो, ठीक है। इतना करने के बाद हम लोग का Mean Mode कंप्लीट हो चुका है। अब हमको निकालना है standard deviation, ठीक है। Standard deviation निकालना है इसी डेटा का, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसी टेबल में एक टेबल और ऐड कर देते हैं। चलिए standard deviation के लिए एक टेबल ऐड कर देते हैं। मैंने एक टेबल यहाँ पे ऐड कर लिया F into multiply M square का, ठीक है। Standard deviation के लिए ऐड करना होता है एक टेबल। अब यहाँ पे एफ कितना है हमारा फाइव, एम स्क्वायर बोले तो थर्टी फाइव, दो यहाँ पे थर्टी फाइव का स्क्वायर करेंगे, ठीक है, थर्टी फाइव का स्क्वायर करना है। Five into thirty five into thirty five जब करेंगे तो हम लोग का आएगा सिक्स वन टू फाइव, ठीक है। उसी तरह से एफ हमारा कितना नाइन है, मल्टीप्लाई फोर्टी फाइव का स्क्वायर करेंगे, ठीक है, फोर्टी फाइव का स्क्वायर करेंगे, nine multiply forty five multiply forty five करेंगे तो हम लोग का यहाँ पे कितना आएगा one eight two two five आ जाएगा। उसी तरह से फिफ्टीन मल्टीप्लाई इसका स्क्वायर करेंगे, fifteen into fifteen five into fifty five करेंगे तो हम लोग का कितना आएगा four five three seven five आएगा, ठीक है। अधिकांश स्टूडेंट क्या मिस्टेक करता है, इसका स्क्वायर कर देता है, एफ इंटू एम को मल्टीप्लाई कर देता है, उसका होल स्क्वायर कर देता है, तो वहाँ पे गलत हो जाएगा, ठीक है। आपको क्या बोला गया है, एफ इंटू एम स्क्वायर है, एफ लेना है, इसका स्क्वायर करना है, ठीक है, इसका स्क्वायर करके उसके बाद मल्टीप्लाई करना है एफ से, ठीक है, इसका स्क्वायर करके उसके बाद मल्टीप्लाई करना है एफ से। तो यहाँ पे क्या करूँगा, ट्वेंटी टू को मल्टीप्लाई करूँगा इसके स्क्वायर से, सिक्सटी फाइव का स्क्वायर से। जब ट्वेंटी टू को सिक्सटी फाइव के स्क्वायर से मल्टीप्लाई करूँगा तो हमारा आ जाएगा nine two nine five zero, ठीक है। फिर fourteen into one four multiply seventy five square, seventy five square करेंगे, fourteen multiply seventy five multiply, जब सेवेंटी फाइव करेंगे तो उस वक्त हमारा आएगा seven eight seven five zero, ठीक है। उसके बाद फाइव मल्टीप्लाई एट्टी फाइव का जब स्क्वायर करेंगे, five multiply eighty five multiply eighty five करेंगे तो हमारा आ जाएगा three six one two five, इतना आ जाएगा। अब इसको क्या करेंगे, समेशन कर देंगे, समेशन एफ एम स्क्वायर, इन सभी नंबरों को जोड़ देंगे, six one two five plus one eight two two five plus four five three seven five plus nine two nine five zero plus seven eight seven five zero plus three six one two five. जब सभी नंबरों को ऐड करेंगे तो उस वक्त आएगा two seven seven five five जीरो आ जाएगा, ठीक है। इन सभी नंबर को जब ऐड करेंगे तो इतना करने के बाद हम लोग standard deviation का फॉर्मूला लगाएंगे। तो चलिए standard deviation का फॉर्मूला लगा लेते हैं यहाँ से। ये हमारा फॉर्मूला है standard deviation को। Standard deviation का क्या फॉर्मूला है, root under summation F M square divide by N minus summation F M by N का होल स्क्वायर। तो standard deviation निकालते वक्त हम लोग वैल्यू रखना है। समेशन एफ एम स्क्वायर बोले तो कितना आया हुआ है यहाँ पे two seven seven five five zero, two seven seven five five zero divide by N बोले तो कितना है हमारा सेवेंटी माइनस, ठीक है। अब देखिए समेशन एफ एम का, समेशन एफ एम कितना है four three one zero divide by N की वैल्यू कितनी है सेवेंटी, इसका होल स्क्वायर है, ठीक है। इस तरह से स्क्वायर करना है। अब इसको सॉल्व करना है। जब सॉल्व करेंगे इस तरह से, इन दोनों को जब डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो हम लोग का आ जाएगा थ्री नाइन सिक्स फाइव मल्टीप्लाई। जब फोर थ्री वन जीरो को डिवाइड सेवेंटी से करेंगे तो उस वक्त आएगा sixty one point five seven, तो इसका स्क्वायर करना है, ठीक है। अब इसको सॉल्व करें तो ये हमारा क्या हो गया थ्री नाइन सिक्स फाइव माइनस, इसको जब स्क्वायर करेंगे तो हम लोग का कितना आ जाएगा three seven nine one point zero four, ठीक है। अब जब इसको इससे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा one seven three point nine six. जब इसका रूट निकालेंगे तो हम लोग का आ जाएगा one three point one eight. ये हमारा standard deviation हो गया, ठीक है। अब इतना निकालने के बाद क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। देखिए हम लोग का मीन निकल चुका है, मोड निकल चुका है, standard deviation निकल चुका है। अब Karl Pearson coefficient of skewness निकालना है। चलिए निकाल के दिखाता हूँ यहाँ पे। अब बी नंबर का जो सॉल्यूशन करेंगे, ठीक है, Karl Pearson coefficient of skewness पूछा गया है, तो हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला लिख देंगे Karl Pearson's coefficient of skewness, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, is equal to mean minus mode divide by standard deviation formula होता है। तो मीन कितना आया हुआ है हम लोग का, चलिए देख लेते हैं। सो मीन आया हुआ है सिक्सटी वन पॉइंट फाइव सेवन, ठीक है, तो वही लिख दूंगा, मीन के value sixty one point five seven minus mode कितना आया हुआ है, चलिए मोड देख लेते हैं, यहाँ से निकाले हुए हैं सिक्सटी फोर पॉइंट, यहाँ पर देख सकते हैं sixty four point six seven आया हुआ है, तो वही यहाँ पे लिख दूंगा, मीन माइनस मोड बोले तो sixty four point six seven, ठीक है। उसके बाद divide by standard deviation, standard deviation कितना आया हुआ है यहाँ पे थर्टीन पॉइंट वन एट, ये standard deviation अभी निकाले थे यहाँ पे, ठीक है, तो कितना आया था यहाँ पे थर्टीन पॉइंट वन एट।
थर्टीन पॉइंट वन एट। अब एक sixty one point five seven को sixty four point six seven से जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो उस वक्त हम लोग का आएगा माइनस थ्री पॉइंट वन, ठीक है। उसके बाद इसको डिवाइड कर देना है थर्टीन पॉइंट वन एट से। इन दोनों को जब डिवाइड करूंगा तो कितना आ जाएगा, माइनस जीरो पॉइंट आ जाएगा टू थ्री, ठीक है, minus zero point two three. ये हमारा Karl Pearson coefficient of skewness हो गया। तो इसको बोलते हैं नेगेटिवली स्क्यूड। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, नेगेटिवली स्क्यूड बोलते हैं, ठीक है। अगर ये पॉजिटिव आता तो लिखते पॉजिटिवली स्क्यूड, अगर जीरो आ जाता तो लिखते सिमेट्रिकल, ठीक है, सिमेट्रिकल लिखते थे, ठीक है। नेगेटिव है तो नेगेटिवली स्क्यूड, पॉजिटिव आएगा तो पॉजिटिवली स्क्यूड। अगर जीरो आ गया यहाँ पे कार्ल पर्सन कोएफिशिएंट का skewness तो उस वक्त लिख लेंगे सिमेट्रिकल। सिमेट्रिकल का स्पेलिंग ऐसा होता है S Y M M E T R I C A L, ठीक है। अगर जीरो आएगा तो सिमेट्रिकल लिख देंगे, अगर पॉजिटिव आएगा तो यहाँ पे पॉजिटिवली लिखते हैं। सपोज यहाँ पे माइनस ना के zero point two three positive आता तो यहाँ पे पॉजिटिवली स्क्यूड लिखते, जीरो आएगा तो ये लिख देंगे, ठीक है। ये समझ लेना। यहाँ पे काट देता हूँ क्योंकि नेगेटिवली स्क्यूड है। अब हम लोग किसकी तरफ चलेंगे, क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। लास्ट क्वेश्चन जो हमारा है फाइंड coefficient of variation, ये सी नंबर का क्वेश्चन है। तो चलिए इसका भी निकाल के दिखा देता हूँ यहीं पे। चलिए चलिए, सो हम लोग का सी में है कोएफिशिएंट ऑफ, क्या पूछा हुआ है, coefficient of variation. Coefficient of variation को सी भी बोला जाता है। इसका जो फॉर्मूला होता है ये होता है standard deviation, यहाँ पे standard deviation divide by mean multiply hundred percent, ठीक है। standard deviation कितना निकाले हुए थे यहाँ पे देख सकते हैं थर्टीन पॉइंट वन एट, ये standard deviation आया हुआ था, वही लिख देंगे। मीन हमारा कितना आया था यहाँ से देख सकते हैं सिक्सटी वन पॉइंट फाइव सेवन, वही लिख दूंगा मैं यहाँ पे sixty one point five seven multiply hundred percent. जब इन इसको डिवाइड करेंगे तो उस वक्त हम लोग का, इसको डिवाइड करके मल्टीप्लाई हंड्रेड करेंगे तो उस वक्त आएगा हमारा twenty one point four zero percent. ये हमारा coefficient of variation हो गया। आई होप आप लोगों को ये सारा क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया हो तो लाइक करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब भी हमारे चैनल को कर देना। अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करना, इस चैनल को सपोर्ट करना। इसी तरह के वीडियो के लिए मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। और आपको कोई भी क्वेश्चन कन्फ्यूजन हो तो कमेंट करें, कमेंट का रिप्लाई विद इन ट्वेंटी फोर आवर आपका आ जाएगा। तो चलता हूँ, बाय बाय।